अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका होस्ट नुमान कुरैशी। आज हम हाजिर हुए हैं MUDTOONZ और Comic Con Pk की जानिब से एक और इंटरव्यू के साथ, जिसमें पाकिस्तान में कार्टूनिंग की दुनिया के बेहतरीन कैरिकेचर आर्टिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, ज़ाहिद मसूद साहब। सर, कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह।
आपके अलावा आपके कितने बहन भाई हैं?
मेरा एक भाई है और दो बहनें हैं।
क्या आपके अलावा भी कोई फैमिली में इस फील्ड से रिलेटेड है?
मेरा भांजा है एक, वो cartoon वगैरह बनाता है, लेकिन कैरिकेचरिस्ट नहीं है, वो इलस्ट्रेटर है बेसिकली।
जब आप स्टूडेंट थे तो आप कौन से सब्जेक्ट्स को पढ़ना पसंद करते थे?
स्कूल्स में तो हमारे वही जनरल सब्जेक्ट्स होते थे, लेकिन हम तब ये था कि डीपीएस में, मैं क्योंकि डीपीएस से हूँ और वहाँ पे आर्ट्स का सब्जेक्ट होता था, जो आमतौर पे अब इतना ज़्यादा, अब तो खैर बहुत ज़्यादा हो गए आर्ट्स के सब्जेक्ट्स बड़ा पढ़ाए जाते हैं, लेकिन उस ज़माने में बहुत वो ब्लेसिंग थी कि वहाँ पे आर्ट्स वगैरह का एक सब्जेक्ट होता था वहाँ, जो कि मेरा बहुत पसंदीदा था।
किस कॉलेज से तालीम हासिल की आपने?
कॉलेज मैंने फार्मर क्रिश्चियन कॉलेज से एफए किया था।
आपके कॉलेज फ्रेंड्स में से भी कोई इस फील्ड से मुंसलिक हुआ या नहीं?
नहीं, उस उनमें से कोई भी इस फील्ड से मुंसलिक नहीं हुआ।
कॉलेज में दाखिला लेने के लिए आपके पास ऑप्शन एफसी ही था या इसके अलावा भी आपने कोई लिस्ट बना रखी थी?
मैंने एफसी कॉलेज में ही अप्लाई किया था, वहीं पे एडमिशन हुआ था।
आपने अपना कार्टूनिंग कैरियर कब स्टार्ट किया और कब महसूस हुआ कि आपको एक कार्टूनिस्ट बनना चाहिए?
पंजाब यूनिवर्सिटी में सब्जेक्ट होता था हमारा बुक इलस्ट्रेशन, और वैसे मैं क्लास वगैरह में cartoon वगैरह बनाता था, लेकिन एज अ सब्जेक्ट हमने कार्टूनिंग तो पढ़ा नहीं, लेकिन इलस्ट्रेशन हमने पढ़ी। उसमें क्योंकि कार्टूनिंग काफ़ी इस्तेमाल होती है और यूज़ भी होता है। बुक इलस्ट्रेशन जैसे आप ले लें अगर, तो उसमें cartoon कैरिकेचर्स वगैरह और फिगर्स ड्राइंग वगैरह इस्तेमाल होती हैं। तो वहीं से मुझे शौक़ डेवलप हुआ और मैंने ज़्यादा मैंने एक्सेल बुक इलस्ट्रेशन में किया, मेरी स्पेशलाइजेशन भी बुक इलस्ट्रेशन थी। तो वहीं से मुझे ये ये तो मैंने खैर जो कैरिकेचर है ये तो मैंने बहुत बाद में आके स्टार्ट किया। बेसिक तो मैंने वही इलस्ट्रेशन पे ही काम किया बहुत ज़्यादा और ग्राफिक डिज़ाइन में काम किया।
आपके जो काम करने का स्टाइल है, आपने कब फाइंड आउट किया और आपको कब पता चला कि मुझे इस स्टाइल में काम करना चाहिए?
मैंने कोई भी पर्टिकुलर स्टाइल फॉलो नहीं किया अपना। उसमें यह था कि मैं वर्सेटाइल रहना चाहता था। मैंने डिफरेंट मीडियम्स में काम किया, जैसे वाटर कलर में, पेन एंड इंक में काम किया। अब तो खैर आपको पता है जैसे डिजिटलाइज हो गया सारा कुछ, डिजिटल में भी काम किया। मैं कुछ स्टक अप नहीं रहा किसी एक स्टाइल में, मैं अपना स्टाइल वक्त के साथ साथ चेंज करता जाता हूँ।
एज ए कार्टूनिस्ट आप पेंसिल या ब्रश दोनों में से ज़्यादा किस में काम करना पसंद करते हैं?
मुझे सबसे ज़्यादा मेरा जो फेवरेट है ना वो पेंसिल स्केचिंग है। उसमें बहुत ज़्यादा एक तो आप जल्दी काम कर सकते हैं, फिर उसमें टोन्स बहुत मज़े की, फिर आपको बार बार कलर और ब्रश के साथ इस्तेमाल खेलना नहीं पड़ता। और आपके पास डिफरेंट मीडियम्स की, जैसे पेंसिल्स में डिफरेंट थिकनेस की और वो सॉफ्टनेस की पेंसिल्स होती हैं, फिर उसकी शेडिंग में उसमें बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है और मतलब आप हर टाइप की जो है ना उसके अंदर मतलब शेडिंग दे सकते हैं और उसमें ज़्यादा इजी हो जाता है बनिस्बत इसके कि आप ब्रश और वाटर कलर वगैरह यूज़ करें।
आप किस स्कूल ऑफ थॉट पे यकीन रखते हैं? क्या आपको लगता है कि एक बच्चा जो पैदा होता है उसमें खुदादाद सलाहियतें होती हैं या उसके पैदा होने के बाद उसको आर्टिस्ट बनना पड़ता है?
ये जैसे लोग कहते हैं इनबॉर्न कैपेबिलिटीज़ होती हैं इंसान के अंदर, उसको फिर उजागर करने की बात है कि अगर आपको अच्छे टीचर्स मिल जाएं और आप आपके पेरेंट्स वगैरह आपके अंदर ये कैपेबिलिटीज़ जज कर लें और आपको उस फील्ड में जाने दें और उसमें आपको एक्सेल करने दें और आपको उसमें अच्छी गाइडेंस मिल जाए तो आपकी वो जो इनबॉर्न कैपेसिटी थी वो फिर एनहांस हो जाती है।
वाइट पेपर और ब्लैक इंक में काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं या कलर्स में?
दोनों तरीके से, मतलब मूड पे डिपेंड करता है, आपका अपना भी मूड और और आपका मीडियम, जिस मीडियम में भी आपकी स्पेशलाइजेशन है, आप मतलब ज़्यादा अच्छा किस मीडियम में काम कर सकते हैं। मेरा ख्याल से हर मीडियम में काम करना चाहिए। आपके डिफरेंट मूड होते हैं या फिर आप ज़्यादा सीखते हैं डिफरेंट मीडियम में काम करके।
जब आप स्टूडेंट थे तो जो आपके दौर की हुकूमत थी, क्या वो स्टूडेंट्स के लिए सपोर्टिंग थी या आज की हुकूमत सपोर्टिंग है?
गवर्नमेंट में तो मैं ना पहले ही कोई सपोर्ट थी आर्टिस्ट के लिए, ना मेरे ख्याल से अब कोई मैं देखता हूँ कि कोई सपोर्ट है। ये तो इंडिविजुअल की अपनी थॉट्स पे डिपेंड करता है कि वो कितना एक्सेल करना चाहता है, और टीचर्स पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि टीचर्स आपको किस तरह से आप में इवैल्यूएट करते हैं आपको, और आप में से जो आपकी कैपेबिलिटीज़ हैं उसको कैसे उजागर करते हैं। गवर्नमेंट का मेरे ख्याल से अभी तक ऐसा कोई ख़ास रोल नहीं है आर्टिस्ट के लिए।
पाकिस्तान में कार्टूनिंग का क्या स्कोप है? क्या जो आजकल के नौजवान नस्ल है, जो यंग आर्टिस्ट हैं, उनको इस फील्ड में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए?
स्कोप के जहाँ तक हवाले से बात की जाए तो हमारे न्यूज़पेपर्स में स्कोप है, न्यूज़पेपर में कार्टूनिस्ट वगैरह काम करते हैं। अब क्योंकि न्यूज़पेपर का भी ट्रेंड ख़त्म होता जा रहा है, ई न्यूज़पेपर्स आते जा रहे हैं और आपका एक्सपोजर बढ़ता जा रहा है, एक तो वो फील्ड है। ऊपर से दूसरी ये क्या है कि आपकी बुक्स जो प्रिंट होती हैं उसमें बुक इलस्ट्रेशन है, उसमें कार्टून्स वगैरह यूज़ होते हैं। और आपकी ये जो गेमिंग, अब नया जो ट्रेंड चल रहा है गेमिंग जो इंस्टीट्यूट्स हैं जिसमें गेम्स वगैरह बनती हैं, उसमें लोग इसमें एक्सेल कर रहे हैं इसके अंदर।
क्या आपको कभी लगा कि आपको किसी और फील्ड में जाना चाहिए?
नहीं, उसमें ये कि आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह से लाइफ को देखते हैं। मेरा ये था कि मैं काम करना चाहता था और कॉन्टीन्यूस बेसिस पे काम करना चाहता था और मैंने बहुत डिफरेंट मीडियम्स में काम किया है और मैंने प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग में, इंटीरियर में और इस तरह से फील्ड्स में काम किया हुआ है।
यंग आर्टिस्ट जो कैरिकेचर्स कर रहे हैं, आप उनको क्या एडवाइस करना चाहेंगे?
कैरिकेचर्स बनाना किसी बुक से नहीं सीखा जा सकता, ये आपको करके ही आता है और आपको कॉन्टीन्यूस बेसिस पे ये करना पड़ेगा और आपको आइडियाज़ पहले आप या तो इंस्पिरेशन लेके करें या आप अपना कोई आइडियाज़ फ्लोट करें और फिर उस पर जो है ना एक्सेल करें और फिर आप उसमें मीडियम्स में भी काम करें और ये कि ये ना हो कि आप बिल्कुल स्टक हो गए जो है ना वो किसी को फॉलो मत करें, आप अपना स्टाइल डेवलप करें, आप अपना जितना भी आपके जो जैसे आजकल डिजिटलाइज चीज़ें होती जा रही हैं तो उसमें वो आप उसमें एक्सेल करें, काम करते रहें ऐसे।
Thank you so much sir, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का।